नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Law Guru में। मैं Anurag Rishi और आज की इस video में हम लोग बात करेंगे kinds of agent और kinds of agent की इस video में हम लोग देखेंगे डिफरेंट types of agent. तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे video शुरू करते हैं। Kinds of agent की इस video में सबसे पहले हम लोग बात करेंगे डेफिनेशन ऑफ एजेंट, यानी कि एजेंट होता क्या है। तो अपनी पिछली video में जब हमने बात कही थी Contract of Agency की, उसमें हमने बात कही थी कि according to section 182 of Indian Contract Act एक एजेंट जो है वो वह व्यक्ति होता है जो किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा किसी कार्य को करने के लिए या उस व्यक्ति के द्वारा उस व्यक्ति को रिप्रेजेंट करने के लिए एम्प्लॉयड किया जाता है। अगर आप लोगों को एजेंट से रिलेटेड या प्रिंसिपल से रिलेटेड या Contract of Agency होता क्या है उससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो हमारी लास्ट video जरूर देखें ताकि आपका डाउट क्लियर हो जाए। बात करते हैं kinds of agent में सबसे पहला जो एजेंट है वो है special agent. A special agent is one who has been authorised to do a single act, यानी कि गाइस special agent वो एजेंट होता है जिसको किसी सिंगल एक्ट के लिए, जिसको किसी स्पेशल एक्ट को करने के लिए ऑथराइज्ड किया जाता है। जैसे कि अगर किसी व्यक्ति ने किसी एजेंट को उसका घर बेचने के लिए ऑथराइज किया तो ये कहा जाएगा कि वो एक special agent है। क्यों? क्योंकि वो एक पर्टिकुलर काम के लिए, किसी एक स्पेशल काम के लिए, किसी एक सिंगल एक्ट को करने के लिए रखा गया है। दूसरा है general agent. A general agent is one who is authorized to do all acts connected with a particular trade, business और employment. Guys, general agent वो व्यक्ति होता है जिसको पर्टिकुलर काम करने के लिए नहीं रखा जाता, जिसको जनरल काम करने के लिए रखा जाता है। यानी कि मान लीजिए किसी कंपनी का, किसी फर्म का कोई मैनेजर है तो उसको हायर किया गया क्यों? उस कंपनी से रिलेटेड जितने भी फैसले हैं, जितने भी काम हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, वो मैनेजर देखता है। मान लीजिए ए नामक एक व्यक्ति ने बी नामक व्यक्ति को हायर किया उसके घर से रिलेटेड जितने भी फैसले हैं, चाहे उसकी मेंटेनेंस करना हो, चाहे उसको केयर टेकिंग करनी हो, चाहे उस पर रेंट पे देना हो, चाहे उससे रेंट लेना हो, सारा ध्यान रखने के लिए, तो ये कहा जाएगा कि उस व्यक्ति ने general agent को हायर किया। क्योंकि वो general agent क्यों होगा? क्योंकि वो उस घर से रिलेटेड जितने भी एक्ट हैं, जितने भी कनेक्टेड एक्ट हैं, उसके लिए ऑथराइज उसे किया गया है। अब हम बात करते हैं थर्ड काइंड ऑफ एजेंट जो कि है sub agent. A sub agent is a person employed by and acting under control of the original agent in the business of the agency. If he is properly appointed, principal is responsible for his acts to third person and the original agent is responsible for his acts to the principal. इसके नाम से ही पता चल रहा है गाइस, sub agent यानी कि एजेंट के अंदर रहकर काम करने वाला दूसरा एजेंट। क्लियर करते हैं इसको भी एक एग्जांपल से। मान लीजिए ए नामक एक प्रिंसिपल है, उसने बी नामक एजेंट को एम्प्लॉयड किया किसी कार्य को करने के लिए। अब बी नामक जो एजेंट है उसने अपने अंडर एक सी नामक फर्दर एजेंट को रख लिया उस काम को करने के लिए। यानी कि मान लीजिए ए नामक व्यक्ति ने बी नामक एजेंट को हायर किया सी डी नामक व्यक्ति से पैसे लेकर आने के लिए। अब बी नामक एजेंट ने सी नामक sub agent को हायर कर दिया डी नामक व्यक्ति से पैसे लेकर आने के लिए। तो यहाँ पर बी नामक व्यक्ति जो होगा वो एजेंट होगा और सी नामक जो व्यक्ति होगा वो होगा sub agent. अब यहाँ पर हमें एक चीज़ और समझनी है गाइज कि अगर sub agent के किए गए किसी एक्ट के द्वारा जो थर्ड पर्सन है उसको कोई नुकसान होता है तो उसका रिस्पॉन्सिबल होगा उसका प्रिंसिपल। क्यों? क्योंकि उसने प्रिंसिपल के बिहाफ में एक्ट किया था। पर अगर उस sub agent के एक्ट के द्वारा प्रिंसिपल को ही कोई नुकसान होता है तो उसका रिस्पॉन्सिबल होगा एजेंट। क्यों? क्योंकि उस एजेंट ने sub agent को अपने बिहाफ में काम करने के लिए अपॉइंट किया था, ऑथराइज किया था। तो भाई साहब एजेंट जो होगा वो sub agent के किए गए काम के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट काइंड ऑफ एजेंट की, जो कि है co agent. When two or more persons are employed as agents jointly or severally, they are known as co agents. यानी गाइस जब एक से ज़्यादा एजेंट जो है किसी कार्य को करने के लिए ऑथराइज किए जाते हैं, मान लीजिए ए नामक एक व्यक्ति ने जिसने एक काम को करने के लिए तीन लोगों को ऑथराइज किया, तो वो तीनों जो होंगे वो क्या होंगे, co agent होंगे। क्यों? क्योंकि एक कार्य को करने के लिए तीन लोगों को ऑथराइज किया गया है। फिफ्थ काइंड ऑफ एजेंट है गाइस इसमें substituted agent. According to section 194, where an agent holding an express or implied authority to name another person to act for the principal in the business of the agency has named another person accordingly, such person is not a sub-agent but an agent of the principal for such part of the business of the agency as is entrusted to him. Guys इसके नाम से ही पता चलता है substitute agent. Section 194 Indian contract act में बताया गया है जब किसी व्यक्ति को एजेंट के तौर पर ऑथराइज किया जाता है किसी कार्य को करने के लिए और वो एजेंट जो है अपनी जगह किसी दूसरे व्यक्ति को उस प्रिंसिपल का काम करने के लिए ऑथराइज करता है। देखिए जो sub agent होता है उसमें क्या होता है कि जो एजेंट है वो अपने नीचे दूसरा एजेंट रख लेता है वो काम करने के लिए, तो वो हो गया sub agent. पर यहाँ पर क्या होता है कि अपनी जगह पे substitute agent को वो क्या करता है, अपना काम करने के लिए बोल देता है प्रिंसिपल की जगह पर। मतलब प्रिंसिपल ने किसी एजेंट को कोई काम करने के बोला तो वो एजेंट क्या करता है, वो अपनी जगह पर उस दूसरे एजेंट को प्रिंसिपल का काम करने के लिए बोल देता है, तो ये हो जाता है substitute agent. नेक्स्ट टाइप है गाइज इसमें factor. A factor is an agent remunerated by a commission and is entrusted with the possession of goods to sell in his own name.
as an apparent owner. He can sell them at such price as he thinks best. He has thus complete discretionary authority to sell. दोस्तों, अगर हम factor की बात करें तो factor एक वो व्यक्ति होता है जिसको कोई भी वस्तु जिसके लिए कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है वो दे दी जाती है, मतलब वो उसके पोजीशन में होती है और उसको बोल दिया जाता है कि भाई ये वस्तु जो तू बेचना चाह रहे हो या जो बेचनी है उसको एक फिक्स अमाउंट दे दिया, उससे नीचे नहीं बेचनी है। तो बेसिकली कहा जा सकता है कि वो व्यक्ति जो है, जो factor है, वो उस वस्तु को एज ए ऑनर बेच सकता है। क्लियर करते हैं इसको भी एक एग्जांपल से। मान लीजिए ए नामक एक व्यक्ति है जिसने एक एजेंट को ऑथराइज़ किया, उसने कोई वस्तु दे दी कि इस वस्तु को बेचना है, एक सब्जी कोई भी आइटम दे दिया कि इसको बेचना है और इसको इतने रुपए के हिसाब से, मतलब इतने तक बेचना है, इससे नीचे नहीं बेचना है, इससे ऊपर जितना भी बेचो तुम्हारी मर्जी है। तो वो वस्तु जो है उस factor के पोजीशन में है, रेट फिक्स कर दे, इससे ऊपर बेचना है। तो अब आगे किसी भी थर्ड पर्सन को वो बेचेगा, वो उसकी मर्जी है कि उससे ऊपर जितने भी पैसे में बेच सकता है। तो ये कहलाया जाता है factor. अब बात करते हैं सेवेंथ काइंड ऑफ एजेंट जो कि है broker. A broker is an agent whose business is to bring about a contractual relation between two parties. It is through his instrumentality that a contract is made between the principal and a third party. He has no possession of goods like a factor. Even if he is a broker for sale, he has no authority to contract in his own name. He cannot also sue in his own name. Guys, broker मैं समझाता हूँ आप लोगों को एक एग्जाम्पल से। अगर आप लोग कभी दिल्ली आए और अगर आप दिल्ली के ही हैं तो आप लोग एक बार चांदनी चौक ज़रूर जाना, क्योंकि चांदनी चौक की मार्केट में आप लोगों ने देखा होगा, जैसे ही आप मार्केट में एंट्री करते हैं वहाँ पर बहुत सारे लोग दूसरे लोगों का विजिटिंग कार्ड लेकर आ जाते हैं और आपसे पूछते हैं कि सर आपको या मैडम आपको साड़ी चाहिए, सूट चाहिए या कोट चाहिए, शेरवानी चाहिए, तो आपको सस्ते रेट में दिलवा देंगे। और अगर आपने एक बार उनको हाँ कर दिया तो वो आपको ले जाकर किसी दुकान पर बैठा देंगे। अगर आपको वहाँ पर सामान समझ में आया तो ठीक, और अगर नहीं समझ में आया तो आपको कोई बात नहीं, दूसरी दुकान पर ले जाकर आपको बैठाएंगे। वहाँ पर समझ में आया तो ठीक, नहीं तो फिर तीसरी दुकान पर ले जाएंगे। वो लोग बेसिकली क्या करते हैं कि उनके पास में ना तो कोई चीज़ होती ना कुछ होता, बस वो क्या करते हैं कि जो दुकान वाला है उसके बीच में और आपके बीच में कॉन्ट्रैक्ट बनाने की कोशिश करते हैं। क्यों? वो चाहते हैं कि दुकान वाले का सामान बिके, जिसके लिए उनको दुकान वाले से कमीशन मिलता है। तो यही होता है broker. broker बेसिकली क्या होता है, उनके पास में ना तो सामान होता ना पोजीशन होता, कोई भी चीज़ नहीं होती, बट वो क्या करते हैं कि दुकान वाले के बीच में, यानी कि जो प्रिंसिपल है उसके बीच में, और जो थर्ड पर्सन है जिसके बीच में कॉन्ट्रैक्ट होना है, उनके बीच में अपनी खुद की मेहनत के थ्रू वो रिलेशन बिल्ड करने की कोशिश करते हैं और कॉन्ट्रैक्ट को सक्सेसफुल करने की कोशिश करते हैं, ताकि कि उनको प्रिंसिपल से कुछ कमीशन या पैसा कंसिडरेशन मिल सके। इसमें ये चीज़ और हमें ध्यान देनी है कि अगर हमें कोई डिफ़ॉल्ट चीज़ मिल जाती है तो हम जो broker है उस पर सूट फाइल नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वो सिर्फ एक broker होता है। नेक्स्ट है auctioneer. An auctioneer is an agent to sell property at public auction. He is the agent of the seller until the goods are auctioned or Knock down. However after the knockdown he becomes the agent of the buyer. यानी कि दोस्तों अगला व्यक्ति है, अगला एजेंट का जो तरीका है, टाइप है, वो है नीलामी कराने वाला व्यक्ति। हम लोगों ने देखा होगा नीलामी हमने टीवी में देखी होगी या अभी भी आईपीएल की चल रही है वहाँ देखी होगी। तो जो व्यक्ति आई नीलामी कराता है उसको हम auctioneer कहते हैं, ठीक है, जो किसी वस्तु को बेचने का या जो प्रोसेस करवाता है, जिसको सारी मेंटेन करता है चीज़ों को, वो auctioneer हो जाता है। वो बेसिकली दो तरीके से काम करता है कि जब तक कोई चीज़ जिसकी नीलामी नहीं हो जाती है, जब तक उसका हैमर नहीं पड़ जाता, जब तक वो जो चीज़ बिक नहीं जाती, तब तक तो वो काम करता है प्रिंसिपल का, उसकी तरफ से रेट लगाएगा, ये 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 कोई और बोली लगाने वाला है, कोई और करने वाला है। पर जैसे ही किसी व्यक्ति ने कोई नीलामी की अमाउंट फिक्स कर दिया और उसने हैमर डाउन किया, तो तब के बाद से वो जो है काम करता है या एजेंट हो जाता है किसका, बायर का, उसके लिए सारे काम करेगा। अब उसके बाद में कोई दूसरा व्यक्ति जो है उसकी बोली नहीं लगा सकता, या फिर जो प्रिंसिपल है उसमें कोई फॉल्ट या कोई चेंजेस नहीं कर सकता। ये होता है auctioneer. नाइन्थ पॉइंट है इसमें commission agent. A commission agent is a person employer to buy or sell goods for the employer on the best possible terms, receiving the commission as a reward for his execution. यानी गाइस commission agent वो व्यक्ति होता है जिसको किसी कार्य के लिए, मान लीजिए कि मुझे कोई आ, मकान खरीदना है, तो मैं किसी एजेंट को लगा दूंगा कि भाई मेरे लिए जब भी कोई मकान बिकने वाला हो अच्छा से इन इन कंडीशन पे, तुम मेरे लिए वो मकान ढूंढ के लाओगे, ठीक है, जिसके लिए मैं तुम्हें कोई अच्छा सा कमीशन दे दूंगा, और वो कमीशन उसको उसके कार्य करने के बाद में मिल भी जाता है। तो जब किसी व्यक्ति को कोई चीज़ खरीदने या बेच बेचने के लिए ऑथराइज़ किया जाता है, ठीक है, ताकि कि वो उसके बेस्ट पॉसिबल टर्म्स पर या किसी बेस्ट प्राइस पर, बेस्ट कंडीशन पर मेरे लिए ढूंढ के लेकर आए, ताकि कि उसको बेस्ट कमीशन मिल सके, इसलिए उसका नाम commission agent है। चलिए नेक्स्ट टेंथ पॉइंट है इसमें गाइस, del credere agent. क्या एजेंट है, बड़ा समझना पड़ेगा इसको। A del credere agent is one who in consideration of extra remuneration called a del credere commission undertakes that persons with whom he enters into contracts on the principal's behalf will be in a position to perform their duties. Guys del credere agent वो व्यक्ति होता है जो प्रिंसिपल के बिहाफ में गारंटी देता है किसको, थर्ड पार्टी को। मान लीजिए प्रिंसिपल ने कोई सामान बेचा थर्ड पार्टी को, तो एजेंट जो एजेंट है del credere agent, वो एक्स्ट्रा कमीशन के नाम पर एक्स्ट्रा कमीशन पाने के लिए क्या करता है, जो थर्ड पार्टी है उसको श्योरिटी देता है, गारंटी देता है कि हाँ भाई मालिक जो है ना वो अच्छे से कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म करेगा, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ, और अगर बाई चांस ये चीज़ नहीं होती है तो मैं बैठा हूँ यहाँ पर। और ऐसे ही मालिक को बोलता है, मालिक को विश्वास दिलाता है, प्रिंसिपल को विश्वास दिलाता है कि भाई साहब ये जो मैं लेकर आया ना पार्टी, ये अच्छे से कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म करेगी, अगर नहीं करेगी तो मैं यहाँ बैठा हूँ। मतलब एक्स्ट्रा कमीशन के लिए अपनी श्योरिटी दे देता है। पर हाँ, इसमें एक चीज़ और हमें ध्यान देनी है, क्या पढ़ते हैं, he promises to answer for the default of another but he does not guarantee the performance of the contract.
Otherwise than as regards payment he can not be sued therefore if the purchaser refuses to take delivery. यानी कि गाइज ये जो है ना सिर्फ आंसर किस चीज़ को कर सकता है उसके डिफ़ॉल्ट के लिए कि भाई जिस पार्टी को मैं लेकर आऊँ साउंड साउंड माइंड है, कॉम्पिटेंट है, ये है वो है, पर वो कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म होने की जो गारंटी दे रहा है उसके लिए बाउंड नहीं है। यानी कि अगर मान लीजिए जो परचेजर है उसने कोई भी डिलीवरी लेने से मना कर दिया कि भाई मैं नहीं लेता, तो प्रिंसिपल जो है वो इसको नहीं कह सकता नहीं तू लेगा अब डिलीवरी ना। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ उसके डिफ़ॉल्ट को फुलफिल करने के लिए आंसरेबल है, ना कि कॉन्ट्रैक्ट की परफॉर्मेंस पे बात करने के लिए। इसलिए अगर कोई डिफ़ॉल्ट होता भी है या कोई ऐसी कोई चीज़ें आती है तो इसके नाम पर सू या सूट फाइल नहीं किया जा सकता। अब गाइस इसमें next and the last kinds of agent है pakka adatia and kachcha adatia. There are a species of agents and their transaction are known in the Bombay market as kachchi adat and pakki adat. When an up country constituent wants to enter into any transaction in the Bombay market, he either deals through a pakka adatia or a kacha adatia. यानी गाइस एक स्पेशल काइंड्स की या कह सकते हैं स्पेशीज एजेंट एजेंट्स की स्पेशीज है, प्रजाति है जो मुंबई मार्केट में पाई जाती है, जिसको हम pakka adatia और कच्चा अडातिया के नाम से जानते हैं। तो अगर कोई व्यक्ति बॉम्बे के अंदर स्पेशली किसी ट्रांजैक्शन को करना चाहता है, कोई चीज़ खरीदना बेचना चाहता है, कोई किसी भी चीज़ को अगर इनपुट आउटपुट करना चाहता है, तो उनको इन pakka adatia और कच्चा अडातिया के थ्रू वो ट्रांजैक्शन करनी पड़ती है। A pakka adatia in the Bombay market is a person who undertakes or guarantees that delivery should on the due date be given or taken at the price at which the order was accepted or differences paid. In effect, he undertakes or guarantees to find goods for cash or cash for goods or to pay the differences. यानी गाइस pakka adatia जो है वो एक मतलब एक ऐसी प्रजाति है, एक ऐसी स्पीशीज़ है एजेंट्स की जो बॉम्बे के अंदर वर्क करती है और जो गारंटी देती है कि भाई साहब जिस ड्यू डेट के लिए आपने कॉन्ट्रैक्ट किया है वो जो सामान है उस ड्यू डेट तक पहुंच जाएगा, आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है, गारंटी देते हैं इस चीज़ के लिए। तो ये एक स्पेशीज़ है, एक एजेंट्स की काइंड्स है जो स्पेशली बॉम्बे में पाई जाती है। तो आज की इस video में बस इतना ही। अपनी अगली video में हम बात करेंगे किसी नए टॉपिक को लेकर। इस video के नोट्स का लिंक हमने इस video के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो आप चाहें तो उस लिंक पे क्लिक करके हमारे नोट्स का पीडीएफ जो है वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ गाइज हमने अपनी वेबसाइट का लिंक भी इस video के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो आप चाहें तो हमारी सारी Videos के नोट्स वहाँ से पीडीएफ में डाउनलोड कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ हम आप लोगों को एक चीज़ और बताना चाहेंगे गाइज कि अगर आपको लगता है कि हाँ हमारे नोट्स जो हैं आप लोगों के लिए बेनिफिशियल होते हैं, आप लोगों को अच्छे लगते हैं, अच्छे से समझ में आते हैं और आप हमारे किए गए काम को अप्रिशिएट करना चाहते हैं, हमें सहयोग करना चाहते हैं, हमें सपोर्ट करना चाहते हैं, तो हमारी वेबसाइट पे जाकर हमारा क्यूआर कोड दिया गया उसको स्कैन करके आप हमें कोई भी एप्रिसिएशन अमाउंट जो आपको ठीक लगता है वो हेल्प के तौर पर दे सकते हैं। और इसी के साथ गाइज अगर आपको कोई भी डाउट है तो हमें फेसबुक पर, Instagram पर फॉलो करके हमें अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं, या तो आप लोग चाहें तो इस video के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं।
इसी के साथ साथ गाइस, वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद।